और वहाँ सामने देख सकते हो आप लोग हिम के हिमालय पे देखो कितनी तगड़ी वाली बर्फबारी हो रही है। तो यूँ करके मैंने हाथ डाला, पता नहीं खट से कट गया भाई, काफ़ी भयंकर खून आया भाई इस पर अभी तक। हमें खुद करना पड़ता है अपना काम, जब भाई जिम्मेदारी पड़ती है सर पे तब पता लगता है भाई। तो मौसम फिर से बदल गया है, सूर्यदेव बादलों के पीछे छिप चुके हैं और चारों ओर देख सकते हो आप लोग वाइट वाइट। काफ़ी टाइम से केदारनाथ में था तो इस वजह से मेरा घर का काम अधूरा रह गया, तो फटाफट से अपना जो बचा हुआ काम है। तो हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और न्यू ब्लॉग में। तो सबसे पहले दोस्तों आज के मौसम की बात करूँ तो आज का मौसम आप लोग देख सकते हो, खूबसूरत सी धूप खिली हुई और प्यारा सा मौसम हो रखा है चारों तरफ। और कल परसों का मौसम तो ऐसा हो रखा था बिल्कुल ही गुमसुम, ऐसा लग रहा था कि जैसे तगड़ी वाली बर्फबारी और बारिश होने वाली है। और आज अब जाके देख सकते हो आप लोग मौसम बिल्कुल खुल चुका है, प्यारी सी धूप खिली हुई है और खूबसूरत सा मौसम हो रखा है। और सामने आप लोगों को देख सकते हैं क्रौंच पर्वत कार्तिक स्वामी के डांडे पे देखो यहाँ पे आग लग गई है। तो इन दिनों भी आग लगी भाई पहाड़ों में, क्योंकि इस टाइम पे सुबह और शाम पाला गिरता है, तो तब बोल रहा हूँ मैं अभी भी आग लग रही है भाई इस मौसम में भी। और सामने देखो हिमालय क्या खूबसूरत नज़र आ रहा है। तो भाई साहब हमारे यहाँ तो बर्फबारी और बारिश नहीं हुई है, बट मौसम ख़राब था, धूप नहीं थी। और वहाँ सामने देख सकते हो आप लोग हिम के हिमालय पे देखो कितनी तगड़ी वाली बर्फबारी हो रही है। तो केदारनाथ के लिए वो मौसम परिवर्तन हो रखा था। यहाँ देखो हिमालय पे देखो कितनी तगड़ी वाली बर्फबारी हो रखी है। तो भाई साहब यहाँ देखो केदारनाथ में तो बुरे हाल होंगे होंगे ठंड से भाई। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं अपना इंट्रो दे देता हूँ। तो कैसे हो आप सभी लोग, आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जहाँ भी होंगे अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। मेरा नाम है Deepak Kandari फ्रॉम रुद्रप्रयाग अगस्तमुनि केदार घाटी के खूबसूरत से गांव खाली गांव से बिलोंग करता हूँ। तो बाकी दोस्तों आज के ब्लॉग की शुरुआत भी अपने घर गांव से हो रही है और अभी मैं हूं अपनी छत पे, तो छत से ब्लॉग की शुरुआत हो रही है। मैंने सोचा छत से आप लोगों को खूबसूरती दिखा दिया जाए। सामने क्रौंच पर्वत कार्तिक स्वामी और पीछे हिम का हिमालय खूबसूरत सा। तो चलिए दोस्तों करते हैं आज के ब्लॉग की शुरुआत, देखते हैं आगे क्या क्या दिनचर्या होने वाली है। तो दिखाता हूँ मैं आप लोगों को आगे वीडियो में, तो आप लोग एंड तक ज़रूर बने रहे। तो चलिए।
तो भाई दोस्तों अभी मैं फिर से सुबह सुबह आ गया हूँ अपने घर के बगल पे। यहाँ पे कुछ राजमा बची हुई थी निकालने के लिए, जो मैंने आप लोगों को कल वीडियो में बताया था। तो ये बची हुई हैं, तो आज इनको पूरे निकाल के कंप्लीट कर लेता हूँ। बाकी उसके बाद राजमा निकालने वाला सीन भी ख़त्म, क्योंकि आप भी डेली डेली पक गए होंगे राजमा राजमा कर रहा है ना। तो आज निकाल लेता हूँ इनको, पूरी तरह से कंप्लीट कर लेता हूँ, तो उसके बाद राजमा वाला भी सीन ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए। तो भाई दोस्तों अभी यहाँ पे जितनी भी सारी राजमा थी वो अभी मैंने पूरी निकाल दी है। ये देख सकते हो आप लोग, यहाँ पे थी राजमा और यहाँ पे थी बची हुई, और इस साइड का मैंने कल शाम को निकाल दिए थे। तो यहाँ पे जो राजमा थी अभी वो पूरी निकाल दी है और यहाँ से भी पूरी निकाल दी है। और बाकी जो राजमा की जो कबाड़ है बचा हुआ, बेलों का कबाड़ बचा हुआ, तो उसको साइड कर लिया है इकट्ठा करके। बाकी कुछ बेलों का कबाड़ इस साइड है और यहाँ पे बची हुई इस पेड़ पे, माल्टे के पेड़ पे, जो माल्टा का पेड़ सूखा हुआ है, तो इस पे बची हुई है राजमा। तो इनको अभी नहीं निकालूंगा क्योंकि अभी धूप लगी हुई है, तो वो पूरी तरह से सूख चुके हैं। और अगर मैं पेड़ पे चढ़ूंगा तो वो चढ़ने से पहले ही झड़ जाएंगे, तो उससे बढ़िया अभी नहीं निकालूंगा इनको। तो कल या तो शाम को या तो सुबह के टाइम, जिस टाइम पे मौसम ठंडा रहेगा उस टाइम पे इन राजमाओं को निकालूंगा बिल्कुल फुर्सत से। तो इतनी राजमा अभी प्राप्त हुई है, देखो राजमा है और बाकी जो करेले हैं हरे हरे, तो इसमें मैंने अभी डाल दिए हैं पूरे, इतने पे इतने ही राजमा मिली हैं। बाकी इनकी जो लकड़ियाँ हैं वो यहाँ पे फेंक रखी है मेरी यहाँ पे, तो इनको भी अभी साइड करूँगा। तो अभी माँ ने यहाँ पे शायद चाय भी बना के ले आई है मेरे लिए, और खाना भी आज फिर से माँ ही बनाएगी। तो चाय पीने के बाद मैं चलूँगा कपड़े धोने के लिए धारे, क्योंकि मेरे काफ़ी टाइम से कुछ कपड़े गंदे भी हो रखे हैं, तो उनको धो के भी लाऊंगा साथ में। तो चलिए। तो भाई दोस्तों अभी मैं कपड़े धुल के भी ले आया हूँ। तो ये देख सकते हो आप लोग, कुछ कपड़े मेरे बचे हुए थे जो गंदे हो रखे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इनको अभी धुल के ले आऊँ। और साथ में मेरे ले जा रखे थे बैल, तो मैंने सोचा जब तक मैं कपड़े धुलता हूँ तब तक ये पानी पियेंगे और साथ में घास भी खा जाएंगे। तो भाई अपना काम खुद करना पड़ता है यार घर में, जो भी हुआ, चाहे कपड़े धुलना हो चाहे पर्सनल जो भी काम हो, भाई क्या करना। तब जब तक दीदी ये थे घर में तब तक वो धुल लेते थे, और जब तक उनकी शादी हुई ससुराल गए तब भाई हमें खुद करना पड़ता है अपना काम। जब भाई जिम्मेदारी पड़ती है सर पे तब पता लगता है भाई, हाँ भाई चल। तो भाई क्या करना, मजबूरी करना महात्मा गांधी, तो खुद करना पड़ता है भाई घर का जितने भी काम हो ना। तो क्या करें तब जिम्मेदारी सर पे है ना। चल।
तो भाई दोस्तों खाना खाने के बाद अभी दोपहर की बज चुकी है ढाई और अभी आप लोग मौसम देख सकते हो, मौसम फिर से बदल गया है। सूर्यदेव बादलों के पीछे छिप चुके हैं और चारों ओर देख सकते हो आप लोग वाइट वाइट बादल फिर से छाने शुरू हो गए हैं। तो लगातार फिर से मौसम परिवर्तन होने वाला है। और दोस्तों अभी मैं फिर से आया हूँ खेतों में। तो खेतों में मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि यहाँ पे भी कुछ राजमाई बची हुई थी, तो इनको अभी मैं निकालूंगा। तो केदार से आने के बाद भाई साहब इतना सारा काम बचा हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग जो राजमा थी, ये देखो जिन पर लकड़ियाँ नहीं लगाई गई थी तो वो राजमा है। तो ये राजमा देख सकते हो आप लोग जो मंडवा है तो उसके नीचे तने पे इधर उधर हो रखे हैं ये राजमा, तो इन पर लकड़ियाँ नहीं लगाई गई थी, तो इनको भी अभी फटाफट से निकाल देता हूँ। बाकी इस खेत में हमारा मंडुआ बो रखा था, तो मंडुआ के ऊपर का जो ऊपर का जो बीज वाले पंखुड़ियाँ होते हैं वो तो निकाल दिया है बहुत पहले, बट ये नीचे वाला तना बचा हुआ है, इसको काटना बाकी रह गया है। तो इसको भी माँ जल्दी से आप इसके बाद तने को भी काट देगी। बाकी देख सकते हो आप लोग मंडुआ देखो ज़मीन से बिल्कुल भी ऊपर नहीं उठ रखा है। तो भाई साहब खेतों में भी अब अनाज होना बहुत मुश्किल हो गया है। पहाड़ों में भी मतलब अनाज नहीं हो पा रहा है, कुछ जंगली जानवर नहीं रख रहे और कुछ खेतों में हो नहीं रहा है क्योंकि उर्वरक भी ख़त्म होने जा रहे हैं धीरे धीरे। केमिकल की वजह से भी खेतों में केमिकल का यूज़ करने से भी खेतों का नुकसान हो रहा है। और ये क्या बोलते हैं उसको, मौसम की वजह से भी बिल्कुल खेतों में अनाज नहीं हो पा रहा है, समय से बारिश नहीं हो पा रही है और धूप नहीं लग पा रही है, मौसम लगातार ख़राब होता जा रहा है। तो इस वजह से पहाड़ों में भी खेती बाड़ी में भी ज़्यादा कुछ प्राप्त नहीं हो रहा है। तो अभी इतनी सारी राजमा निकाल दिए हैं। बाकी यहाँ से पूरे देखो छोटी छोटी बेलें हैं, तो उन एक एक करके इकट्ठा करके मैं अभी राजमा ही इकट्ठा करूँगा, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से केदारनाथ में था तो इस वजह से मेरा घर का काम अधूरा रह गया। तो फटाफट से अपना जो बचा हुआ काम है उसको निपटाते हैं और उसके बाद फ्री हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखो भाई साहब तीथर था एक, उठ गया अचानक से, मैं तो डर भी गया था भाई एकदम से, क्या हुआ ये, तो वहाँ पे छिपा हुआ था वो। तो चलिए फटाफट से अपना अधूरा काम को कंप्लीट करते हैं। जो बची हुई राजमा है तो उनको भी निकाल देता हूँ, उसके बाद मैं फ्री हो जाता हूँ। तो भाई दोस्तों अभी राजमा निकालते समय मेरा हाथ कट गया है। यहाँ पे देख सकते हो आप लोग खून आ रहा है भयंकर वाला। तो यहाँ पे देखो हाथ मेरा कट चुका है, ये देखो खून अभी तक भयंकर वाला आ रहा था, तो अभी थोड़ा रुक गए हैं तब जाके मैं वीडियो बना रहा हूँ। बाकी काफ़ी सारा खून बह गए हैं हाथ से, कुछ नीचे भी गिर गए हैं। तो ये देखो यहाँ पे कट गए हैं, पता नहीं कैसे कट गया भाई साहब। मैं यहाँ पे नीचे हाथ डाल रहा था ना राजमा निकालते हुए इस झाड़ी में, ऐसे यूँ करके यूँ करके मैंने हाथ डाला, पता नहीं खट से कट गया भाई। काफ़ी भयंकर खून आया भाई इस पर अभी तक, ये देखो भयंकर।
काफ़ी सारा खून बह चुका है भाई, तो अभी रुक नहीं रहा भाई खून, अब जाके थोड़ा रुक रहा है भाई खून। ये देखो यहाँ पे लगी भाई, यहाँ पे, यहाँ पे देखो। तो भाई सब देख सकते हैं आप लोग, काफ़ी खून बह चुका है। तो मैंने यूं डाला हाथ और पता नहीं कैसे करके कट गया उस पर, झाड़ी पे, पता नहीं क्या, क्या था वहाँ पे, शायद मैं ये रहा होगा मुझे लगता है, जहाँ तक जो ये होते हैं ना मंडुआ के जो नीचे का तना होता है, तो इसका जो पत्ते हैं ना ये, तो इस पर कट गया होगा, खट से कट गया भाई और सीधा खून निकला भाई भयंकर वाला। ये देखो। तो भाई दोस्तों अभी मैं खेत से राजमा निकाल के घर पे आ गया हूँ और हाथ पे देख सकते हो आप लोग अभी तक खून बिल्कुल भी बंद नहीं हुआ है। ये देखो अभी तक बह ही रहा है खून। और इतनी सारी राजमा लाया मैं खेत से, यही प्राप्त हुई राजमा, ये देखो। तो और राजमा यहाँ पे माँ की देखो पूरी फैला के रखी हुई है। यहाँ पे जो एक कच्ची कच्ची हैं हरी हरी, तो ये धूप पे पकाने के लिए रखी गई है, सुखाने के लिए, और बाकी ये सूखी हुई है तो इनको भी कूटेगी माँ। तो इसके बाद वो भी राजमा तैयार हो जाएगी। और कुछ इस साइड है, यहाँ पे, यहाँ पे भी फैला के रखी हुई है। और यहाँ से देख सकते हो आप लोग मौसम अभी थोड़ा धूप लग गई है फिर से, और आसमान में देखो फिर से काले काले बादल फिर से स्टार्ट हो गए हैं, ये देखो।